चंद्र राशे कन्या का मासिक राशिफल अक्टूबर दो हजार चॉबीस स्वास्थ्य यह महीना स्वास्थ्य के द्रिष्टिकों से बेहद कमजोर रहने की संभावना है आपको अपने स्वास्थ्य पर पूरी तरह से ध्यान देना पड़ेगा राशी स्वामी बुधस्त अवस्था में महीने की शुरुआत में आपकी ही राशी में विराजमान रहेंगे उनके साथ सूर्य और केतू भी होंगे तथा राहू सप्तम भाव में विराजमान होंगे शनी महाराज अपनी ही राशी कुम्ब से होकर छठे भाव में वक्री अवस्था में रहेंगे तो देवगुरू ब्रहस्पती महाराज नवम भाव में बैठकर प्रथम भाव को देखे इसलिए अपनी स्वास्थे समस्याओं के प्रती सचेत रहें आपको किसी प्रकार का पेट या अन्य प्रकार का संक्रमन परेशान कर सकता है. इसके अतिरिक्त मानसिक तनाव से भी आपको जूजना पड़ सकता है. महीने का पूरवार्ध ज्यादा कमजोर है. महीने के उत्तरार्ध में अप एक शाकृत धीरे धीरे स्वास्थे में सुधार आना शुरू हो जाएगा. आपको यदि कोई बड़ी समस्या महसूस हो रही है तो ततकाल प्रभाव से चिकित्सा की देखरेख में अपना उपचार कारण ताकि आप स्वस्थ हो सकी. करिया, करिया के दृष्टि कोण से ये महीना अनुकूर रहने की संभावना है? दशम भाव में मंगल महाराज महीने की शुरुवात में रहेंगे और दशम भाव के स्वामी बुध महाराज आपके प्रथम भाव में अपनी उच्छराशी कन्या में सूर्य और केतु के साथ स्थित रहेंगे उनकी उपर देवगुरु ब्रहसपती की भी पूर्ण दृष्टी रहेगी इससे आप अपनी नौकरी में अपनी सूजबूज का परिचय देंगे आपके हाजर जवाब और आपकी काम के प्रती कुशलता आपको सबसे आगे रखेगी जिससे कार्यक्षेत्र में अच्छे सफलता की योग बन सकते हैं छटे भाव के स्वामी शनी महाराज छटे ही भाव में विराजमान रहेंगे लेकिन वक्री अवस्था में होने से आपको नौकरी में कठिन मेहनत करनी होगी आपके उपर काम का दबाव भी होगा लेकिन आप किसी भी चीज से घबराएंगे नहीं और अपना शत प्रतिशत योगदान देने में काम्याब रहेंगे आपके सहकर्मियों का विशेश सहयोग आपको मिलेगा जिससे आप कार्यक्षेत्र में अच्छी स्थिती प्राप्त करने में काम्याब रहेंगे उसके बाद मंगल आपके एक आदर्ष भाव में 20 अक्टूबर को चले जाएंगे जिससे आपको और बहतर परिनाम की प्राप्ती होगी बुद्ध महराज 10 अक्टूबर से आपके दूसरे भाव में जाएंगे जो आपको नौकरी में अच्छी आमदनी भी प्रदान करेगा व्यापार करने वाले जातकों के लिए महीना छीक ठाक रहने की संभाबना है आप अपनी सूजबूज और तेज बुद्धी का इस्तेमाल करते हुए व्यापार में कुछ नए तेजी लेकर आएंगे कुछ नए लोगों से आपके नए संपर्क स्थापित होंगे और आपको इससे लाब मिलेगा व्यावसाहिक साजेदार से अगर अच्छे संबंद बना कर रखेगे तो इससे आपको अत्यदेक लाब होगा महीने की शुरुआत में सूर्य बुद्ध और केतु प्रथम भाव में बैठकर सप्तम भाव को देखेंगे जिससे व्यापार में कुछ शिथिलता भी आ सकती है इसलिए कुछ चुनौतियों के लिए आपको तयार रहना होगा लेकिन महीने का उत्तरार धनुकूल रहेगा जिससे व्यापार में प्रगती होगी प्रेम विवाह व्यक्तिगत संबंध, यदि आप किसी प्रेम संबंध में हैं तो यह महीना कुछ कठिन रहेगा मंगल महाराज महीने की शुरुआत में दशम भाव में बैठ कर आपके पंचम भाव को अश्टम द्रिष्टी से देखकर प्रेम भाव को कमजोर कर सकते हैं पंचम भाव के स्वामी वक्री शनी छठे भाव में रहेंगे, जो प्रेम के मामले में आपको कठेन चुनोतियां में घेर कर रखेंगे आपको बार-बार परीक्षा से गुज्रना होगा और अपने आपको साबित करना होगा हालांकि देबगुरु ब्रहसपती की दृष्टी नवम भाव से पंचम भाव पर होने के कारण आप अपनी जिम्मेदारियां को भी निभाएंगे और अपने रिष्टे को भी बराबर महत्वत देते जाएंगे जिससे आपका प्रेम जीवन अच्छा चलेगा लेकिन 9 अक्टूबर से ब्रहसपती वक्री हो जाएंगे और मंगल भी 20 अक्टूबर से करक राशी में यानी की अपनी नीच राशी में एक आदश भाव में जाकर आपके पंचम भाव को देखेंगे जो आपके रिष्टे के लिए अच्छा नहीं होगा इसलिए आपको करने की कोशिश करनी होगी ताकि आपका प्रेम जीवन ठीक ठाक चलता रहे विवाहत जातकों की बात करे तो रहू महाराज पूरे महीने सप्तम भाव में विराजमान रहेंगे और सप्तम भाव के स्वामी ब्रहसपती महाराज नवम भाव में रहेंगे जिससे जीवन साथ के साथ कही ना कही घूमने या किसी तीरत स्थान की यात्रा पर जा सकते हैं. सूर्य बुध और केतु प्रथम भाव में बैठे रहेंगे महीने की शुरुवात में आपका वैवाहिक जीवन को परेशानियों में डाल सकते हैं. उसके बाद महीने का उत्तरार्ध हप एक शक्र तनुकूल रहेगा और तब इन समस्याओं में कमी आएगी जिससे आप राहत की सांस लेंगे. सला, आपको अपने राशी स्वामी बुध महाराज के विशेश रत्न पन्ना रत्म को अपनी कनिष्ठे का अंगुली में बुधवार के दिन धारन करना चाहिए. आपको प्रति स्वरूप कुछ न कुछ अवश्य दे. सामान्य, कन्या राशी में जन्मे जातकों के लिए यह महीना मिश्रत परिनाम लेकर आएगा. आपको अपने स्वास्थे का विशेश रूप से ध्यान रखने की आवश्यक्ता पड़ेगी क्योंकि इस महीने आपकी सेहत कमजोर रह स और आप बीमारियों की चपेच में आ सकते हैं. आपके रोग प्रते रोधक शमता में भी कमी होने के संकेत मिलते हैं, जिससे आप किसी भी संक्रमन की चपेच में आसानी से आ सकते हैं, इसलिए इस पूरे ही महीने अपने स्वास्थे का बहतर तरीके से ध्यान रखें. जहा अपने व्यावसाएक साजेदार से अच्छे संबंधों के कारण आपके व्यापार में उन्नती होगी, लिकिन कई ऐसी चुनोतियां आपके सामने आएंगे जो व्यापार की गती को शिथिल कर सकती हैं, इसलिए साबधानी से आगे बढ़े. पारिवार एक जीवन में अच् ठाक रहने की संभावना है, जबकि विद्यार्थियों को कठिन चुनोतियों के लिए तैयार रहना होगा. आप पढ़ाई के लिए विदेश जाने में काम्याब हो सकते हैं. वितर, यदि आपकी आर्थिक स्थिती को देखा जाए तो यह महीना बहुत हद तक आपको अच्छे परिनाम प्रदान कर सकता है, लिकिन शनी महाराज छठे भाव में वक्री अवस्था में बैटकर द्वादश भाव को देखेंगे जो आपकी आर्थिक चुनोतियों का कार बन सकते हैं और आपके किसी न किसी खर्च को लगातार बनाए रखेंगे। इस महीने आपको किसी के स्वास्थे पर भी खर्च करना पड़ सकता है या आप खुद भी बीमार हो सकते हैं इसलिए आपको अपने स्वास्थे पर भी खर्च करना पड़ सकता है। दूसरे भाव में विराजमान रहकर आपके बैंक बैलेस में वृद्धी करेंगे और धन को संचित करने में मदद करेंगे। जिससे आपकी आर्थिक स्थिती दिन प्रति दिन बढ़िया होती जाएगी। उसके बाद सूर्य और बुध महीने के उत्तरार्ध में आपके दूस बनाने में मदद करेंगे। आपको बस इस महीने बहतर तरीके से अपने धन्धे को संभालने पर ध्यान देना होगा आपकी आर्थिक स्थिती स्वता ही दुरूस्थ हो जाएगी। जो कुटुम के सदस्यों में आपस में प्रेम भाव बढ़ाएंगे। आपके परिवार में कोई बड़ा फंक्षन या शादी विवाह का कार्यक्रम संपन हो सकता है। या किसी का जनम दिन भी मनाया जा सकता है। फिर भी एक डोर में आप सभी बंदे रहेंगे जो पारिवारिक जीवन को मजबूत बनाएगी। 10 अक्टूबर से बुध और 17 अक्टूबर से सूर्य तुला राशी में दूसरे भाव में आ जाएंगे तो शुक्र 13 अक्टूबर को व्रिष्चिक राशी में तीसरे भाव में चले जाएंगे। इससे भी परिवार की साफ में वृद्धी होगी। परिवार को समझ में विशेश स्थान मिलेगा और आपको भी खुशी मिलेगी। भाव बहनों के लिए ये समय अनुकूर रहेगा और उन्हें प्रगती करने का मौका मिलेगा। वो अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे और उनसे भी आपको लाब होगा पर और आपसे भी उन्हें लाब होगा जिससे आपका आपसी सामन जस्य और बहतर हो जाएगा और आप पारिवारिक जीवन का बहतर तरीके से लुत्फव उठा पाएंगे।